प्रिंदाय तुलसी देव्ये प्रियाय केशव सेचा विष्णु भक्ति प्रदै देवी सत्य वत्य नमो नमा ये तुलसी माता आपको बारम बार नमन है आप भगवान विष्णु को प्रिये है और भक्तों को भगवान विष्णु की भक्ति प्रदान करती है ये सत्य सुरूपा देवी आपको मेरा प्रणाम है जैश्री रादे तुलसी को भगवान विश्नु की अति प्रिय माना गया है हर पूजा में भगवान विश्नु को तुलसी पत्र अर्पित करना अनिवार्य माना जाता है बिना तुलसी के भगवान विश्णु की पूजा अधूरी मानी जाती है तुलसी की पूजा से सभी पापों का नाश होता है विभिन पुरानों और शास्त्रों से हमें इसका उलेक भी मिलता है कि तुलसी माता की भक्ति करने से मनुश्य के सारे पाप नश्ठ हो जाते हैं तुलसी एक औशद्य पौधा भी है इसका उप्योग आयुरेद में कई रोगों के इलाज के लिए किया जाता है तुलसी के पत्तों का सेवन स्वास्ती के लिए अत्यधिक लापकारी माना जाता है यह सर्दी, खासी, बुखार और अन्यशारिरिक समस्यों में अत्यंत उप्योगी भी होता है जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहाँ पवितर्ता और सकारात्मक्ता उडजा बनी रहती है तुलसी के पौधे को घर के आंगन में लगाना बहुत ही शुब माना जाता है और इससे परिवार में सुख, शान्ती के समृद्धी भी होती है कार्तिक मास में तुलसी विवा का आयोजन भी किया जाता है इसे तुलसी और विश्नु भगवान के विवा के रूप में मनाया जाता है जिसमें तुलसी जी का विवा शालिक राम जी से किया जाता है जो अत्यंत पुंदाई माना जाता है तुलसी माता ना केवल धार्मिक दिश्टी कौन से महतवपून है बलकि उनका आयरवेद और समाजिक महतवभी बहुत रखता है उनकी पूजा से व्यक्ति के जीवन में सुक समर्दी आती है आध्यात्मिक उन्ती का मार्ग भी परश्यस्त होता है सुभा ब्रह्म मूरत का समय सुर्यद से लगबग डेड़ से दो वंटे पहले का होता है ये समय अत्यदिक पवित्र माना जाता है इस समय उठकर इसनान करें और स्वच वस्तरधारन करके आप तुलसी जी का पूजन कर सकते हैं पूजा-स्तरल और तुलसी जो चारा होता है उसकी साफ सफाई करें इसे जल से धोकर शुद करें और स्वचता का ध्यान रखें तुलसी के पौधे के पास ब्रह्म मूरत में गी का दीपक जलाएं दीपक जलाने का सबसे उत्तम समय ब्रह्म मूरत ही माना गया है अगर आप सूरे दर की समय दीपक नहीं जला सकी है तो सूरे के उदै के बाद भी दीपक जला सकते हैं लेकिन भरहम मूरत सबसे श्रेष्ट माना गया है तुलसी माता को जल अर्पित करें, जल अर्पित करते समय, मंतर का उचारन करें ओम श्री तुलसाहिनमा या फिर आप विश्णु जी के मंत्रों का भी उचारन कर सकते हैं। तुलसी माता को सुहागन माना गया है इसलिए उन्हें लाल, हरे या पीले रंग की चुन्री अर्पित करें। लाल रंग का चुन्री चड़ाने से परिवार में सुख शांती बनी रहती है और वो बहुत ही शुबदाई भी होती है और भगवान विश्नु भगवान की किरपा भी आपके परिवार पर बनी रहती है आर्ती करने के बाद माता जी को भोग लगाए भोग में आप गुड़ या कोई मिठाई भी अर्पित कर सकते हैं तुलसी माता के चारों और तीन बार परिक्रमा करें परिक्रमा करते समय भी आप मंदर का उच्छारन कर सकते हैं शाम की पूजा करते वक्त भी हमें उसी तरीके से दीपरज्वलित करना है आर्ती करनी है और माता जी को भोग लगाना है रविवार एकदेशी के दिन को हमें तुलसी जी को जल नहीं चड़ाना होता उन्हें छूना भी नहीं होता तो सिर्फ उस दिन हम पूजा करते हैं और उनके पत्तों का उप्योग भी हम नहीं करते हैं तुलसी के पत्त बिनाद होएं कभी भी विश्णु जी को अर्पित ना करें कार्तिक मास में रोज तुलसी जी को जल देना चाहिए और उनकी पूजा विधी पूरवक करनी चाहिए इसका बहुत ही जादा महत होता है तुलसी कर्म अर्थ काम और मोक्ष की प्राप्ति कराने वाली मानी जाती है जब भी आप तुलसी का पत्ता तोड़े तो उस समय ओम तुलसाय नमा मंत्र का जाप करें क्योंकि भगवान विश्णु को जो भी हम भोग लगाते हैं वो तभी सुईकार करते हैं जब हम उसमें तुलसी पत्तो को डालते हैं तो इसलिए जब भी आप तुलसी माता की पत्तो को तोड़े तो समय उन्हें प्रणाम करते वे और मंत्र का जाप करते वे तुलसी माता के पत्तो को तोड़ सकते हैं और अंत में जब तुलसी जी की पूजा हो जाए तो उन्हें हाँ जोड़कर प्रण करते हैं वे अपने घर में सुक्ष मृद्धी की काम ना कीजे माता रानी आपके उपर किरपा बनाए आपको ये वीडियो कैसी लगी उम्मीद करती हूं आपको ये जानकारी पसंद आई हो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजेग जै श्री रादी